सबसे पहले मैं यह बताना चाहूँगा कि इस छेत में शिक्सा के छेतर में मेरा योगदान जो है बहुत पहले से 2016 में जब मैं पासओट हुआ था बीटेग तो मेरा ये एक उद्देश था कि मैं अपने समाज के पत्ती जो है किस तरह से उसको जागरूप करूँगा और समाज जागरूप किस तरह से होगा शिक्सा से एजुकेशन से तो सबसे पहले मैंने एक छोटा से इंसिटूट खोला अपने छेतर में 2016 में कोचिंग इंसिटूट वहां से धिरे-धिरे मैं प्रोग्रेस किया उसके बाद आज मैं एसके पबलिक स्कूल 2019 में स्टैबलिस किया हूँ जो अभी 200 बच्चों के साथ अभी रन करवा रहा मेना सिख्षा के अभी मतलब किसी भी छेत में जाईए कोई भी वैलू नहीं और खासकर मैं जिस एरिया से जिस शेत से आता हूँ यहां पर बहुत ज्यादा जो वहले गरीबी है, अगरीबी कारण जो अशिक्षा भी है, में कारण यही akt侶ा के कारण अगर लोग शिक्षीत होंगे, जागरूप हौंगे तो खुद और खुद जो जो आगरीबी दूर होते जाएगा सिख्षा दिया जाए और दियूरिंग कोई 2019 में तो हम लोग को ले इसके पब्लिक इसकोष उसके बाद 2020 में जस्ट वन यर के बाद ही लॉगडाउन लग लग लिए इसमें सभी की आर्टी के स्थिति खराब हो चुगी थी तो सरकार ने यह अनौस बाद में किया लेकिन हम ल कर दिया सरकार के बोलने से एक मैना पहले ही हम लोग ने गार्जन को यह अनौस कर दिया था तो गार्जन का रूची दिरे-दिरे इसमें बढ़ा इस स्कूल के पती कि हां सर जो है कुछ अच्छा काम कर रहे समाज के पती हम लोग कुछ आगरू कर रहे हैं शिक्षा के छेत कराना है कि स्कूल तो चल रहे है जहां जब यह स्टूल में बैसिकली पढ़ाई के स्चीज़ के लिए पढ़ाई इसमें वन से प्री नर्शरी वन टू टेन पूरा यहां मैट्रिक तक सारा चीज़ पढ़ाई होता है सी बीएसी अफलीटेड है यह स्कूल 2019 इस्टैबिश ह इसके बारे में आगे हम लोग जो है कर रहे है इसके तयारी कर रहे है अभी और बैसिकली अभी तो टूशन में क्लासे होते ही है बीकॉम, बीए, बीएसी, एमेसी, में, एमकॉम टीशन में हो रहा है क्लासेज और आगे इसकूल में भी हम लोग 10 प्लस 2 हाईयर सेकंडरी सीनियर सेकंडरी है सब भी हम लोग स्टार्ट करेंगे बहुत जल्द आगे कि यह हम लोग का प्लानिंग है कि देखिए हम लोग मिनीमम लेते हैं मिनीमम एक होता है जैसे और भी इसकूल है बड़े बड़े इसकूल है तो वो जो है मिनीमम वो लोग का फीस है तो हम लोग जो है उसका भी सब्सक्राइब दो ले रहे हैं श्वन्तीपाइब कम कि पर ड़े है और मेन उद्देश यह है इसकूल का कि कम से कम फीस में बच्चों को जो है गरीब बच्चों के जूदेशन मिलें कि जिस शेंसे में आता हूँ वहाँ पे करीब ही जादा है, लोवर मीडिल क्लास फैम भी जादा बिलाउं करते हैं, तो वो देली कमाने खाने वाले हैं, तो वो बच्चे को मतलब बड़े स्कूल में जादा पढ़ा नहीं सकते हैं, फैसलिटी उन लोगों को नहीं मिलेगा, तो हम चार हैं कि मतलब मेरे ही स्कूल में जादा से जादा फैसलिटी मिले और वो भी कम फीज में, कम से कम फीज में वही फैसलिटी जो बड़े-बड़े स्कूलों में दिया जाता है, वही फैसलिटी हम जो है अपने की स्कूल में प्रोवाइट करें, वो भी मिनिमम फीज लेकर, तो इंडियूरिंग को यहां खुछ हुआ है कि हानल יטोत Tao हो रहा है लोगों के पर टी आज जा यह मैसेज जा रहा है कि सर जो सही काम कर रहे तो इससी धी आर जूर बच्चों के साथ उड़ा है कल इंशाल और ज्यादा जो मठेंगे आपको प्राइब को क्या संदेज देना चाहते हैं? वीवर्स को मैं संदेज देना चाहते हूँ अब जिस छेत्र में हो आप कुछ न कुछ योगदान दे चाहे आपको कुछ नॉलेज है तो उसको आप दीजिये बच्चे को या फिर कुछ डोनेशन वेगरा जो है आप दे सकते हैं बच्चे को मतलब गरीब बच्चे आसपास अगर आप देख रहे हैं कि मतलब पढ़ने में उनके गारजर पढ़ाने में असमत दीख रहे हैं तो उनको कुछ मदद किया जाए आप देरेक्टली जो है उनको अडमिशन दिया जाए बहुत सारा स्कूलों में फ्री अडमिशन चल रहा है तो हमारे स्कूल में भी फ्री अडमिशन है अभी इसके पपलिक स्कूल में तो यहां पर आप अडमिशन करा सकते हैं और जो है इसका फाइदा उठा सकते हैं यह स्कूल है लो आडी मौलाना अजाद कलोनी मनान चौप गली नंबर 14 भी में अभी रन कर रहा है तो और मेरा मोबाइल नंबर नोट कर लिजए डवलेट 0461 0094 इसमें आप मैसेज वाटसप कर सकते या कॉल भी कर सकते जिसके हमारा एक एंजियो चलता है सुफिया सोसल वेलफेर सोसाइटी के नाम से वो 2016 से रन कर रहा है तो उनके प्रेशिडेंट जो मेरे फादर भी है वो आप उनसे बात कर लिजे वो किस तरह से यूगडान दे रहे है किस छेतर में हम लोग सुफिया सोसल वेलफेर सुटाइटी के नाम से एक एंजियो चलाते हैं जिसमें गल्दा पिंशन का भी प्रोधान है और गरीब बच्चों को सिच्छा के लिए मदद की जाती है और भी बहुत सारे समस्याओं का हल हम लोग सोसाइटी के दवारा करते हैं जिसको रास्ता तही बताना है जैसे इंकम साटिक्ट कैसे बनता है आज साटिक्ट कैसे बनता है हमारे मुस्लिमी समाज में बहुत कम लोग जानते हैं इस तिसको राह हम लोग देखाते हैं ताके उनको असानी हो आरो अपने बच्चों को अच्छी तरीका से तालीम दे सके बढ़ा सके और आगे बढ़ा सके यही हमारा संस्था का काम है हमारी यह लेट वाइप कर नाम से है सोप्या सोशल वेट उनके नाम से मैं यह संस्था कोला हूं और मैं मेरी दिली इच्छा है कि लोगों को भलाई करने का मुझे नियत है और जादे से जादे लोगों को भला करूं और लोगों को सही रास्ता देखाऊं सही रास्ता बताऊं कहीं मेरा उद्देश है ताके लोग जादे से जादा लाब उठा सके और सिच्छा के छेतर में पूरी भरपूर मदद हम लोग के संस्था दोवारा किया जाता है गुजरुगों को पेंशन का भी सुविधा किया गया है सतर साल के उपर के लिए तो यह सब जो है हम लोग किये हैं कि लोगों को घला हो और लोगों को सही रा मिले और सही रौशनी मिले इसके लिए मैं यह संस्था खोला हूँ कि अर्वारा कि अर्वारा कि अर्वारा कि अर्वा जाता है झाल